गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? और सितंबर चल रहा है दोस्तों, लास्ट है और आज एक ओवरव्यू बना लेते हैं जिससे कि फिर नेक्स्ट मंथ की जब ग्रोथ होगी तब हम देखेंगे कि क्या-क्या नया कुछ हमारे गार्डन में हुआ है। तो सबसे पहले मैं आपको आगे लेकर चलती हूँ, चलिए रुकते हैं सबसे पहले इस चंपा के पेड़ के पास। तो दोस्तों ये देखिए आप, चंपा का पौधा था, यहाँ पे फूल था। अक्सर मैंने आपको अपनी शॉर्ट्स में दिखाया है, ये स्वर्ण चंपा है, येलो कलर का फ्लावर आता है और यहाँ पे बना है इसका सीड पॉट। तो इस तरह के सीड पॉट्स दोस्तों हमें नहीं लेने हैं। अगर आपके पौधे पर हैं तो आप उनको निकालते रहिए, क्योंकि सीड पॉट से बहुत लेट जो है फ्लावरिंग होती है प्लांट पर, और जो ग्राफ्टेड वाले होते हैं वो ही हमें चूज़ करने चाहिए, क्योंकि हमारे पास इतना ज़्यादा स्पेस नहीं होता है कि हम इतने बड़े-बड़े पौधों को रख सकें और फिर इनकी मेंटेनेंस कर सकें। तो हमेशा हमें छोटे पौधे अपने छोटे गार्डन के लिए रखने चाहिए, जिससे कि फटाफट हमें फ्रूटिंग या फ्लावरिंग दें। तो चलिए फिर मेरे साथ गार्डन में और दिखाती हूँ आपको कि क्या कुछ आजकल चल रहा है, क्योंकि दोस्तों इस टाइम पे जैसे मौसम चेंज होता है तो फ्लावर्स भी चेंज होते हैं। तो हमने जो ये गेंदे की सैपलिंग आप देख रहे हैं ये लगा ली थी, तो काफ़ी बड़े-बड़े से अब ये गेंदे हो गए हैं और अक्टूबर में मुझे लगता है इसमें कलियाँ आकर फिर फ्लावरिंग स्टार्ट होएगी। तो दोस्तों इस बार है दिवाली लेट, नवंबर में दिवाली है, तो दिवाली तक तो ऑलमोस्ट पूरा ही गार्डन हमारा बहुत ही ब्यूटीफुल हो जाएगा। और ये जो गेंदा मैं आपको दिखा रही हूँ इसमें चार-चार ब्रांचेस देखिए हो चुकी हैं। इसकी पिंचिंग भी मैंने आपके साथ की थी अपने लास्ट वीडियो में। अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हैं और मेरी वीडियोस देखते हैं तो आपको पता होगा कि इसकी जो पिंचिंग है गेंदे की वो कर लेनी चाहिए, जिससे कि मल्टीपल शूट्स आएँ और जो पौधा है जितना बुशी होगा उतनी ज़्यादा फ्लावरिंग हमें देगा। ये कुछ कॉस्मोस इसलिए दिखा रही हूँ दोस्तों क्योंकि ये सीड से अपने आप से ही ये जो सीडलिंग्स मेरे गार्डन में इधर उधर पड़ी थी तो मैंने उनको गमले में लगा लिया और ये फ्लावरिंग दे रही है। तो दोस्तों ये देसी वाली है, बहुत ऊंचे ऊंचे पर ये, अ, फ्लावर्स देती है, लेकिन कुछ भी हो फ्लावर्स तो फ्लावर्स होते हैं, हमारे गार्डन को बहुत हरा भरा रखते हैं। और जब कुछ नहीं होता, जैसे इस टाइम पे ये हम सैपलिंग्स ही तैयार हो रही हैं तो ये फ्लावर तो दे रहे हैं ना, तो बस फिर जब ये फ्लावरिंग स्टार्ट होएगी तो हम उनको खाली करके उनमें कुछ नए प्लांट्स लगा देंगे। आपको आगे लेकर आती हूँ। देखिए सबसे पहले ये एक लिली है, नेरिन लिली, बहुत सुंदर है। और दोस्तों इसके जो बल्ब्स हैं मैं भूल गई थी इस गमले में छोड़कर, और ये जब इन्होंने, अ, फूल देना शुरू करा, इनकी प्रेजेंस हमारे गार्डन में हुई, तो लगा कि अरे इसमें तो बल्ब्स थे। और देखिए कितने प्यारे फ्लावर्स हैं, मतलब ये बहुत ही अलग फूल है, बड़ा यूनिक फूल है और छतरी की तरह जैसे कि कोई अम्ब्रेला हो उस तरह का फ्लावर है। और एक ही फूल में जैसे ये अम्ब्रेला की तरह का है, इसमें 15-16 फूल खिले हुए हैं, छोटे-छोटे, बिल्कुल छोटे-छोटे, अगर आप देख पा रहे हैं तो ये देखिए। और बहुत सुंदर इनका जो कॉम्बिनेशन है, इनका जो अरेंजमेंट है बहुत प्यारा है। तो इस तरह से चारों तरफ छतरी की तरह है और कलियाँ भी हैं देखिए और फूल भी खिल रहे हैं। तो कम से कम दस दिन ये जो फूल है चलता है, एक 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 कली खिलती है। इस तरह से देखिए कली है और खुलेगी ये और फिर एक एक फूल खिलेगा। तो इस प्रोसेस पे कम से कम दस बारह दिन लग जाते हैं और ये फ्लावर जो है हमारे गार्डन में टिका रहता है। तो इस तरह के फूल, इस तरह के बल्ब्स अगर गार्डन में लगे हों तो समय समय पर अपनी प्रेजेंस देते रहते हैं, गार्डन को एक कलरफुल देते हैं, कलर देते हैं हमारे गार्डन को। जिस टाइम पे हमारे सीजनल फ्लावर्स तैयार हो रहे होते हैं, सैपलिंग्स तैयार हो रही होती हैं, उस टाइम पर ये फूल जो है बहुत काम आते हैं। तो जब भी आप एक गार्डन अरेंजमेंट करें तो इस तरह के पक्के पौधे जो होते हैं, परमानेंट प्लांट्स होते हैं, उनको ज़रूर ऐड कीजिए। और इस तरह के जो बल्ब्स हैं जो समय समय पर निकल कर अपने आप से एकदम सरप्राइज़ हमें दे देते हैं, बहुत प्यारे लगते हैं। और जो ये आप वर्टिकल स्टैंड देख रहे हैं दोस्तों, इसमें है कैलेडियम्स, देखिए कितने खूबसूरत पत्ते हैं इन कैलेडियम्स के। और इसी साल मैंने इनको अपने गार्डन में ऐड किया है। तो कुछ जो कैलेडियम्स हैं जो इस वक्त हो रखे हैं तो वो मैं आपको दिखा देती हूँ। लेकिन कुछ जो इनकी लीव्स थी बड़े-बड़े पत्तों वाले, जो अक्सर मैं आपको अपने शॉर्ट्स में दिखाती हूँ, तो वो अब डॉर्मेंसी में जा रहे हैं, उनके जो पत्ते हैं वो ख़राब हो रहे हैं। तो यही टाइम है, अगर आपको इनको इन्हीं गमलों में छोड़ना है तो आप छोड़ सकते हैं, नहीं तो आप इनको खाली कर लीजिए, क्योंकि आपको विंटर फ्लावरिंग जो विंटर गार्डन है उसके लिए भी आपको गमले चाहिएंगे। तो उनको आप जितने भी बल्ब्स हैं उनको निकाल कर फंगिसाइड में डिप कर कर और छाया में रख दीजिए सुखाकर। और इधर की तरफ दो, दोस्तों ये मेरे पेंसिल हॉली के जो गमले हैं उनके नीचे काफ़ी स्पेस था, तो मैंने कोलियस की कटिंग्स लगा दी थी। तो आपको पता ही है कोलियस जो है बहुत कलर देता है हमारे गार्डन को, छाया में भी चल जाता है। और सबसे बड़ी बात है इसके जो कलर हैं बहुत प्यारे लगते हैं। और दूसरी चीज़ ये बहुत जल्दी स्टैम्प कटिंग से हो जाता है। तो दोस्तों जब ये पौधा जो है कोलियस का बड़ा हो जाए और इसमें फ्लावरिंग आ जाए तो ये खुद ब खुद कई बार मरने लग जाता है। तो इससे अच्छा है कि आप इसकी नई नई जो कटिंग्स हैं, स्टेम्स हैं, उनको आप ग्रो करते रहिए, जिससे कि पौधे नए नए बनते रहेंगे, उनके कलर्स भी बहुत ज़्यादा प्यारे और ब्राइट होते हैं। और जो पौधा है मेंटेन रहता है, छोटे में ही बहुत सुंदर उसके कलर्स आते हैं। तो अगर कुछ ब्रीड्स तो ऐसी होती हैं जो बहुत ऊंची नहीं जाती हैं तो उनको आप हैंगिंग बास्केट में भी ग्रो कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं आपको लेकर आई हूँ, देखिए एक एचिमीनियस के फ्लावर्स हैं, बहुत खूबसूरत, ये बालसम की तरह या इम्पेशंस की तरह इसके फूल होते हैं, लेकिन जो इसके पीछे की डंडी है ये बहुत लंबी होती है। और दोस्तों इसके नीचे छोटे-छोटे बल्ब्स होते हैं। ये मैंने इसी साल ग्रो किया था और इसका सही बताऊँ मुझे नाम भी नहीं पता था। तो शॉर्ट्स में जब मैंने डाला तो मेरी एक फ्रेंड है, सब्सक्राइबर फ्रेंड चारू भाटिया जी, उन्होंने मुझे इसका नाम बताया। तो चारू थैंक यू. और मुझे कई चीज़ें होती हैं दोस्तों, हम गार्डनर्स को भी नहीं पता होती हैं, कुछ प्लांट्स हमारे लिए भी न्यू होते हैं और कई बार हम उन्हें अगर हम सर्च भी करना चाहें तो कैसे करें। तो इसलिए जो हम लोगों की कम्युनिटी है या जो हम गार्डनर फ्रेंड्स हैं, अगर एक दूसरे की हेल्प इसी तरह कर दें तो बहुत अच्छा होता है गार्डनिंग करना। और दोस्तों ये देखिए कि परमानेंट प्लांट है, कितने प्यारे इसके भी फूल आ रखे हैं इस वक्त। तो जब आने वाला जो टाइम है वो है विंटर गार्डन का, तो बस अब प्रिपरेशन शुरू हो गई है। मम्स आपने लगाई ली हैं गुलदावरी। दोस्तों इस बार मेरी गुलदावरी बहुत ज़्यादा बारिश के कारण जो पौध है वो ख़राब हुई है और गेंदा जो था वो सारी सैपलिंग्स बहुत अच्छी चल पड़ी हैं। तो आप लोगों की कैसी चल रही है ये सब गार्डनिंग, और जो अगर आपने पौध लगाई है तो मेरी तो इस बार काफ़ी ज़्यादा जो बारिश है रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी, तो अब जाके थोड़ा सा मौसम जो है स्टेबल हुआ है। तो अब जो विंटर के गार्डन के आगे वाले काम हैं उन्हें करना है। और जैसे आप ये देख रहे हैं कॉस्मॉस ये सब खाली होगा और इस साइड फिर मैं आपको वापस ले आई हूँ अपनी इस वाली क्यारी पर। तो यहाँ पर दोस्तों सारे मेरे पास गेंदे लगे हैं और अब बारिशें जाके रुकी हैं तो अब गुलाब की कटिंग करनी है और इसमें सब में बोन मील और गोबर की खाद वगैरह डालकर हम फरवरी में जो ब्लूम आते हैं गुलाब के उसकी प्रिपरेशन करेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको एक ला कर रोक दिया मैंने, ये है अपराजिता और ये डबल वाला है। तो दोस्तों इसको भी मैंने शॉर्ट्स में आपको दिखाया था। देखिए बिल्कुल गुलाब के फूल की तरह इसकी मल्टी पेटल्स हैं और जो फूल है अपने आप में बेहद खूबसूरत है। तो इस तरह के जो फ्लावर्स होते हैं दोस्तों इनको आप ज़रूर ग्रो, ग्रो कीजिए करें। और उसका फ़ायदा ये होता है कि ये जब और फूल नहीं होते गार्डन में तब ये खिल जाते हैं। देखिए कितना खूबसूरत है। और अब ये देखिए अगर आपको दिखा पा रही हूँ मैं बहुत पास से, तो बहुत सुंदर फूल है। ये पर्पल कलर का फ्लावर है दोस्तों, इसमें तीन चार कलर्स आते हैं। और ये देखिए बिल्कुल ऐसे मल्टी पेटल ऐसा लग रहा है जैसे कोई रोज़ हो। तो इस तरह की बहुत सारी कलियाँ इसमें बनी हुई हैं और फ्लावर्स रोज़ ही खिलते रहते हैं, चार पाँच, पाँच छः फ्लावर्स। और ये मैंने ज़मीन में लगा रखी है, तो ये एक पिलर पे दोस्तों चढ़ी हुई है, तो यहीं पर मैं इसको बस रोक दूँगी यहीं पे, क्योंकि बिल्कुल ये जो है यहाँ पे एकदम दिख रहा है बहुत ज़्यादा ऊंचा। इसको अगर हम ले जाएंगे तो इसको मेंटेन करना भी बड़ा मुश्किल हो जाएगा। ये देखिए बहुत पास से आपको दिखा देती हूँ। और इस तरह के फूल इसमें खिल रहे हैं। इसमें अपराजिता में आ, जो फ्लावर्स होते हैं कई सिंगल पेटल्स भी आते हैं। इसमें वाइट कलर आता है, पर्पल कलर आता है और लाइट पिंक कलर भी आता है। तो दोस्तों ये तो डबल पेटल है, मल्टी पेटल है। और ये देखिए कलर कितना प्यारा है और डबल मल्टी प्लेयर्स हैं इसकी। देखिए तोड़ के ही दिखा दिया मैंने आपको। देखिए अगर आप अंदर तक देख पा रहे हैं तो बहुत ही खूबसूरत फूल है इसका ये।
तो ये परमानेंट होती हैं, सर्दियों में थोड़ा सा डोरमेंसी में चली जाती हैं, लेकिन आप इसकी अगर जड़ को बचा लेंगे तो फिर ये समर में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करेगी। तो इस तरह से दोस्तों ये अपराजिता की बेल है। इसको शंख पुष्पी भी कहा जाता है और काफ़ी मेडिसिनल प्लांट है ये दोस्तों। इससे बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती हैं, जैसे कि इसकी जो पेटल्स हैं इनको डालकर चाय पत्ती भी बन, चाय भी बनाई जाती है। और यहाँ पर मैं आपको बिल्कुल पास लेकर आती हूँ। देखिए इसका एक सीड पॉट तैयार हो रहा है, तो इनके सीड से भी मैं इसकी अगले साल सैपलिंग्स तैयार करने की कोशिश करूँगी। और एक दो मेरे भाई बहन हैं जिन्होंने इसके सीड्स मांगे हैं, तो उनको भी मैं अगर और होगी तो मैं दूँगी। तो दोस्तों ये इसी हाइट तक मैं इसको रखना चाहती हूँ, ज़्यादा बड़ी इधर उधर जब जाती है तो फिर वो संभाले नहीं संभलती है। तो ये जो गुलाब आप देख रहे हैं अब इनकी कटिंग होने का टाइम आ गया है। और यहाँ पर है एक ये ब्रह्म कमल की कली, अगर आपको दिखा पा रही हूँ मैं, क्योंकि इस वाले ब्रह्म कमल में इस बार बहुत फूल आए, बहुत ज़्यादा फूल आए। और इसकी तैयारी दोस्तों हमें पहले से ही कर लेनी चाहिए। और ये जो ड्रम देख रहे हैं इसमें मेरा एक वाटर फाउंटेन भी था अगर आपको याद हो। और इस बार मैंने इसको खाली कर दिया, मैं इसमें विंटर के फ्लावर्स लगाऊंगी। और कौन से फूल लगाऊं अगर आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं तो प्लीज़ कमेंट्स में कीजिएगा कि इस ड्रम के अंदर कौन से फूल अच्छे लगेंगे। तो दोस्तों इसको खाली करने का जो रीज़न था वो यही था कि डेंगू के कारण इस वक्त बहुत लोग बीमार हो रहे हैं और जितने वाटर प्लांट्स थे मैंने सब अपनी टेरेस पे रखवा दिए हैं। और ये बड़ा ड्रम था तो ये ले जाया नहीं गया, तो इसको मैंने यहीं रखा और ये सोचा कि इसमें आ, थोड़ी सूखी पत्ती वगैरह भर के और मिट्टी खाद भरकर इसमें मैं कुछ विंटर के फ्लावर्स लगाऊं। तो कौन से फूल लगाऊं, कौन से अच्छे लगेंगे इसमें इकट्ठे बहुत सारे फूल, वो आप प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बताइएगा। और ये छोटी-छोटी सैपलिंग्स जो आप देख रहे हैं ये है गेंदी, और जिसको गेंदी कहा जाता है, ये बहुत ही छोटी इस तरह से मैं सैपलिंग्स लाई थी। और दोस्तों इसको मैंने ऊपर से पिंच किया था, जैसे यहीं से थोड़ा सा आप अगर इसको कट कर देंगे तो इसको ये देखिए इस तरह से इसको आप कट कर दीजिए और इसको आप मिट्टी में थोड़ा सा दबा दीजिए तो यहीं से इसकी रूट्स बन जाएंगी। और जब आप इसको आ, कट करते हैं तो यहीं से तीन चार ब्रांच आ जाती हैं, तो आपका जो प्लांट है बहुत बुशी हो जाता है और इस इसी तरह से बहुत ज़्यादा उसमें फिर फ्लावरिंग आती है। फिर वो बिल्कुल उसमें लीव्स नहीं दिखते, सिर्फ फूल ही फूल दिखते हैं। तो बस जो आपके प्लांट्स होते हैं, जो सैपलिंग्स होती हैं, वो वन स्टेम्प वाली होती हैं, बस आपको ऊपर से पिंच करके उसको मल्टीपल शूट्स लेनी है जिससे कि बहुत सुंदर उसमें फ्लावरिंग हो। और ये सारे ऊपर जितने आप बोगनबेलिया के गमले देख रहे हैं दोस्तों, इसमें मैंने खाद वगैरह डालकर, डीएपी डालकर, गोबर की खाद डालकर रखा है जिससे कि आने वाला टाइम इसका ब्लूमिंग टाइम हो। और ये है मधुमालती। मधुमालती दोस्तों बहुत प्यारी बेल होती है, ये तो हाइब्रिड है जिससे कि हाइब्रिड जो होती है वो छोटे पे खिल जाती है और बहुत ज़्यादा लंबी नहीं जाती है। तो इस तरह से इसमें देखिए कितनी प्यारी ब्लूमिंग हो रखी है इस वक्त। और अगर आप देख पा रहे हैं और इसमें बहुत प्यारी खुशबू होती है। तो इस तरह के फूल भी आप परमानेंट अपने गार्डन में ज़रूर ग्रो कीजिए कीजिए जिससे कि हमेशा आपका जो गार्डन है हरा भरा रहे। और ये है चाइनीज़ लैंटर्न। तो दोस्तों ये देखिए कली इसकी खिली है और बहुत खूबसूरत फूल होता है ये, काफ़ी कलर्स में आ जाता है, जैसे पिंक कलर में, yellow colour, red colour, orange colour, इस तरह की छोटी-छोटी इसमें कलियाँ बनी होती हैं और बहुत सारे फूल खिलते हैं। बहुत ही सुंदर फूल है, बहुत ही रेयर प्लांट होता है ये। तो इसको भी आप लगा सकते हैं अपने गार्डन में। और इसमें इस टाइम तो इसका ब्लूमिंग टाइम चल रहा है। इसकी लीव्स देखिए, कुछ कुछ ये हिबिस्कस फैमिली का होता है तो उसी की तरह से इसकी लीव्स भी हैं और इसकी कंडीशंस भी हैं। लेकिन जो हिबिस्कस होता है वो एक ही दिन का फूल होता है, अगले दिन वो मुरझा जाता है। लेकिन जो इसके फ्लावर्स हैं दोस्तों वो कम से कम तीन चार दिन चल जाते हैं एक ही फूल। और इसको बहुत ज़्यादा धूप की ज़रूरत भी नहीं होती है जैसे कि हिबिस्कस को होती है। अगर आपके यहाँ आधे दिन की भी धूप होती है तो भी ये प्लांट बहुत अच्छा चलता है। तो ये खिल कर देखिए इस तरह का हो जाता है पूरा। और जैसे कि कोई हिबिस्कस का ही फूल हो वैसे ही पांच पेटल वाला फूल होता है। और ये फूशिया की तरह थोड़ा सा लटका हुआ होता है, झुमके की तरह नीचे की तरफ लटका हुआ होता है। तो ये भी आप लगा सकते हैं, ये भी बहुत सुंदर फूल खिलते हैं, ये देखिए। तो ये जो प्लांट है इस बार मैंने बरसातों में लगाया था और फ्लावरिंग इसकी बहुत ही ज़बरदस्त हो रही है इस वक्त। तो नई नई इसमें ये कलियां बनी हुई हैं, फूल बने हुए हैं, देखिए इस तरह से बहुत सुंदर। और ये है दोस्तों पैशन फ्लावर और ये है मैरून कलर, देखिए कितना खूबसूरत कलर है इसका, बहुत प्यारा कलर है। दोस्तों आपको सारे ही प्लांट से मिलवा रही हूँ तो वीडियो तो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, लेकिन जो सितंबर ओवरव्यू है वो आपको दिखाना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि इस टाइम पे कौन-कौन से फ्लावर्स हमारे गार्डन में खिल रहे हैं या ब्लूमिंग हो रही है, बस इसीलिए जो वीडियो है थोड़ा लंबा होता जा रहा है। और उसके लिए मुझे आप थोड़ा सॉरी करिएगा क्योंकि टाइम आपका बहुत ज़्यादा वेस्ट हो रहा है। ये कोरल वाइन है दोस्तों, देखिए ये भी खिलना शुरू कर दिया इन्होंने। ये कोरल वाइन है और ये है मैंडीविला। तो मैंडीविला बहुत सुंदर फूल होते हैं लेकिन खुशबू नहीं होती है, बहुत फूल खिलते हैं। ये पिंक वाला मैंने इस बार लगाया था। तो दोस्तों इसकी दो बेल मैं लेकर आई थी, तो ये इनको मैंने अलग-अलग गमलों में लगाया है।
और दो मैं वाइट लेकर आई थी। तो इस तरह से जो ये मैंडीविला है ये भी बहुत ही प्यारा फूल खिलता है। इसका पिंक कलर भी बहुत सुंदर होता है, इसमें रेड कलर आता है, मैरून कलर आता है और सबसे ज़्यादा कॉमन जो इसका कलर होता है वो होता है वाइट कलर। तो ये देखिए पिंक कलर कितना अच्छा है। तो पिछली बार भी मैं इसको लाई थी पर मैं इसको बचा नहीं पाई क्योंकि इसको मैंने एकदम शेड में रख दिया था। तो सर्दियों में आप इनको धूप दिखाइए क्योंकि गर्मियों में तो हाफ डे सनलाइट चाहिए होती है, मैंडीविला को ज़्यादा तेज़ धूप की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन सर्दियों में इनको धूप थोड़ा चाहिए होती है। तो बस ये देखिए यहाँ पर इस तरह के स्टैंड्स बने हैं ये, और यहाँ पे आप रिंग देख रहे होंगे कुछ। सॉरी, मेरा जो डॉगी है वो थोड़ा सा बोल रहा है तो इसको आप थोड़ा इग्नोर कीजिएगा। यहाँ पर दोस्तों जैसे कि ये जो फूल होते हैं यानी डेड हेडिंग आप करते रहिएगा, क्योंकि जो नई नई कलियां बनती हैं इसमें गुच्छों में फूल आते हैं। तो वो जो यहाँ पे देख रहे हैं आप, ये तीन चार फूल आते हैं, तो फिर उन कलियों को स्पेस नहीं मिलता कई बार खिलने के लिए। तो इस तरह से जो पुराने फूल हैं वो आप निकालते रहिए और नए नए फूल अपनी बेल पर लेते रहिए। तो दोस्तों आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए और मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग, गुड बाय।